इतनों जय माता दी, आप देख रहे हैं धर्म सिक्षा, धर्म सिक्षा में हर रोज की तरह एक बार फिर से मैं आज जिरूँ, आज का संपून राशी फल लेकर, यह संपून राशी फल है मंगलवार याने की 2 मार्च 2021 का, अगर आज के पंचांग के बात करें, तो आज है विक उसके बाद फिर चित्रा अंचातर आरम हो जाएगा, वरत त्योहार में आज है संकष्ठी गनिश चतूर्थी का वरत, मित्रों अगर आपको आज का पंचांग और भी विस्तार से जानना है, एक एक मूर्तों के वैम जानना है, तो डिस्किप्शन में आज के पंचांग का आज के संपूर्ण रासी फल के वीडियो में हम जानने वाले है, कुल 12 रासियों का आज का रासी फल, साथ हम जानेगे आज का सुब समय असुब समय दिसासूल, सुब खादे, रासी उनसार क्या खादे पतात आपके लिए आज सुब रहेगा, रासी उनसार कौन सा रंग रहने वाला है यानि कि आपके लिए आज का लखी नमर क्या रहने वाला है तो वीडियो में हमारे साथ अंतक बने रहे और संपूर रासिफल का लाव उठाईए वीडियो गर आपको पसंद आये तो इसे लाइक तो जोर करें साथी कमेंट बॉक्स में जह मतादी जोर लिखें मितनों आज के बारा रासिफल आपको बता नाराम करूं उससे पहले आईए एक लिजर डालते हैं आज के गरहों किस्ते दीबर क्योंकि गरहों किस्ते दीबर पूरा का पूरा रासिफल निर्वर करता है आज मंगल राहू के साथ व्रिष रासी में चंदर्मा कन्या रासी म केतु विष्चिक रासी में बुद्ध, गुरु, सनी, तीनुएक साथ मकर रासी में, सुरी, सुक्र के साथ कुम रासी में विराजित है। कन्यारासी में चंदर्मा आज साम के साथ बच कर तीस मिर्ट तक विराजित रहेंगे, उसके बच चंदर्मा तुलारासी में प्रविस कर जाएंगे। तो इन ही सभी ग्रहों का मिला दला हाल, आज के रासी फ़ल में हम जानने वाल हैं। तो आएए बात करेंगे पहली रासी में चंदर्मा आज आठमें स्थान में विराजित है। जिसके फ्लसुप आज आपको परिवार जनों का साथ मिलेगा, खास करके बड़े भाईबानों से, मता पिता से भी कुछ आर्थिक सहीयोग आपको मिल सकता है। परिवार में सुक्सान्ति का महल बना रहेगा, जिसके फ्लस रूप घर में साकारात मकता भी रहेगी। लेकिन आज आपके लिए लराई जहरे के योग बढ़न हैं तो आपको सबसे अच्छे समन बना के रखने होंगे। खास करके सगे समन्धियों से परोशियों से। किनी किनी जातकों को कोई अच्छा दोस्त आपको मिल सकता है। लेकिन किसी नए पर भरोसा करने से पहले उनकी जान जोर करें। आज आपके जिद्दी रवईये की वज़़े से आपको कुछ नुक्सान भी हो सकता है। तो कल्पिनाओं के पीछे ना दोरे, सोच समझ कर ही काम ले। अगर अपने पिता या धर्मकुर्प की सला से कोई कारी करेंगे आप तो उसमें आपको सफलता की प्राप्ती भी होगी। व्यापार धन की बात के तो आज आपको व्यापार में करी चुनोतियों का सामना करना पर सकता है लेकिन इस चुनोति से घबराएं नहीं बलकि इसका सामना टटकर करें। आज किसी से पैसे उधार लेने से भी बचें। आज कर्ज लिएगे पैसे आप जल्दी से चुका न के लिए आजके न सामाने रहने वाला है अपने समय को प्रवाद करने से बचें समय का एक एक पल मातपूर नहीं उस पल का लाब जो उठावें अभी अपना ध्यान सिर्फ और शिप अपने पढ़ाई में ही लगावें स्वास्त की बात के तो स्वास्त आपका अच्छा रहने आपको प्यार के जहार करने से भी पचें आज के ने कुर अपने खाद बदात में सामिल केंगे तो आपके लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुब्रंग लाल रन और आपके लिए आज का लकी नंबर नौड रहने वाला है बात केंगे वरिशासी की वरिशासीम आपको मिलेगा आपके संतान का सहयोग आपको प्राप्त होगा कोई पुराना फसावा रुका हुआ काम भी आपको पूरा हो सकता आज सरकारी कारियों सापको लाब मिलेगा आज आपको आपके मित्रों का सहयोग भी प्राप्त होगा आज आप मानसिक सांति का अन्भाव कर आज आपके व्यापारिक प्रतिददी, आपको व्यापार में नुक्सान पहुचाने की कोशिस कर सकते हैं, लेकिन व्यापार में आपकी स्थयती अच्छी बनी रहेगी, जिन जात्कों को मकान या गाड़ी की तलास है, उनकी खुश-पूरी हो सकती है, जो अथक नुकुरी क परतोगताब परिक्षा के तयारी कर रहे हैं, उन्हें सफलता मिल सकती है आज, स्वास्त की बातकेट आज आपका स्वास्त अच्छा रहने वाला है, मानसिक सांती का अनभव करेंगे, फिर भी अपने स्वास्त का ध्यान जबूर रखें, प्रेम समंद की बातकेट, प्रेम सम सकती है, आज के दूद या दूद से बनीवी चीने खाएंगे तो आपके लिए सुब रहेगा, आपके लिए आज का सुब रंग गुलाबी रंग और आपके लिए आज का लखी नमर पांच रहेगा, बात की मिथ्षु रासी की, मिथ्षु नासिम चंद्रमा आज दसमी अस स्थान में विराजित है जिसके प्रसब आज आपके कारी छेत में आपको सम्मान की पापती होगी आप जो भी काम करते हैं उसमें आपको प्रोचसान मिल सकता है आपके परतिदन्यों को परास्त करने में आपको सफलता की पापती होगी अपने घर के कारियों में आज आप वै तिद्वी रह सकते हैं व्यापार धन की बात के तो आज आप में आत्मिस्वा भरपूर होने के कारण आप मांसिक तोर पर मजबूत नजर आएंगे जिसका फायदा आपको भी व्यापार में मिलेगा जो आतक नोकरी कर रहें उन्हें अपने सहकर्मियों से चुनोती मिल सकती ह आज आपके खर्च भी ज्यादा हो सकते हैं तो फिजल खर्चों के नियें तरन जोड़ रखें विद्यार्थी की बात के तो आज आज आपके मित्र आपका ध्यान परहई से बढ़ницмें में ज्यादा समय की बरवादि ना करें अपने परहई पर ध्यान दें स्वास्त की बातकेद आज आपको अपने स्वास्त के परती सचेत रहना चाहिए कोई पूरानी बिमारी आपको परिशान कर सकती है कुछ जातकों को जोरों का दर्द परिशान कर सकता है तो हलका व्यायाम करना आपके लिए अतित्तम रहेगा प्रेम समंध की बातकेद प्रेम और आपके लिए आज का लखी नमर रहेगा छे बात करें करकरासी की करकरासीम चंद्रमा आज 11 हुए अस्थान में विराधित है जिसके फ्रसुप जो महनत आपने बीते दिनों में किया है उसका फल आपको मिलेगा जिसके कारण आपके आत्मिसौस में वर्दी होगी आज अगर आप अपने बुद्धी का इस्तेमाल करेंगे तो पारिवारिक समस्या सुधारने में भी सफलता प्राप्त होगी आज आपके धहरी में कमी आ सकती जिसके कारण बने हुए काम भी आपके बिगर सकते हैं व्यापार अधन की बात के तो आज आप अपने बात करने की छ अपने बात करेंगे विद्यार्थी की विद्यार्थियों के लिए आज करने अच्छा रहने वाला है आज आप अपने पढ़ाई के लिए अनकूल इस्तिती का अनुभव करेंगे तो ऐसी इस्तिती का लाब जरू उठावें ज़्यादा अपने पढ़ाई-पढई ध्यान बात केंगे स्वास्तिकी तो आज अपने खान-पान का ध्यान रखें पेट समधी किसी दिक्कत का सामना आपको करना पर सकता है तो अपने स्वास्त का ध्यान जरू रखें प्रेम समध की बात के छोटी मोटी बात्तों को लेकर अपने जीवन साथी साज उलच सकते हैं एक चांदी के बरतन में खीर खाएंगे तो आपके लिए आज का शुब्रन करिम करेंगे और आपके लखी नमर चार रहेगा बातिने सिंग रासी की सिंग रासीम चंद्रबा आज 12 हुए अस्थान में विराजित है जिसके फ्रसुप अगर आप किराई के मकान में रहते हैं तो आपके मकान मालिक के साथ समन्त बिगर सकते हैं तो यहां आपको सब्धनी ब्रतनी चाहिए, आज आपको संतान के तरफ से खुषी हो सकती है, परिवार में साकारात्मा बहतावरा निसकान बना रहेगा, किसी पुरानी समस्या का अंत भी आपको हो सकता है, आपके आदमिश्वास में कमी आ सकती है, साथे अपनी वाणी पर रखें जो कि आज आपके लड़ाई जहरे की योपी बन रहे हैं ओफिस में आपके सीनियर आपको किसी काम को लेका उक्सा सकते हैं धरी से काम ले यह एक सोची समझी साजिस भी हो सकती है व्यापार धनकी बात के तो आज आपको व्यापार में हानी का सामना करना पर सकता है अ बात के विद्यार्थी कीविद्यार्थियों का मन चनिचल रहेगा परहाई का लावा अना चीजहों में समय की परबादी ना करें अपने पहरा फ्लीद देखिशा के छित में विद्यार्थ denosSON का डिकत का सामना करना पर सकता है स्वास्त की बात के तो आज आपका मन ऐसा अंत रहेगा मेडिटेशन करना आपके लिए लाब देक्सिद हो सकता है जो आतक हाय ब्लेड पेसर या डियापटीज के रोगी है उन्हें अपना ध्यान आज भी इस दोर पर रखना चाहिए प्रेम समन्द के लिए आज के अच्छा रहने वाला है जीवन साथी को समय दे उनकी भावनवां की कदर करें इससे आपके समन्द मिमिठा सुथभण होगी प्यार के जहार करने से आज के अच्छा रहने वाला है आज के निगए दूच से बनी वीचीय खाएंगे आज कोई भी निरने भाउकतावस ना लें, ऐसे निरने उस्या परिशानी में पर सकते हैं, बेरोजगार जातकों को रोजगार की प्राप्ती हो सकती है, आपको आज भागे का साथ भी मिलेगा, परिवार के किनी दोसर दस्यों के बीच मनमटरा बर सकता है, अगर आज पूरे परिशनाई बातों पर आख मूंद कर भरोसा ना करें, सचाई को पढ़कें, तब ही आगे बरें, व्यापार धन की बात के व्यापारियों को आज कोई भी निरने बहुत ही सोच समझ कर लेना चाहिए, किसी अचानक साय चुनोतियों का सामना आपको करना पर सकता है, तो इस लक्ष की प्राप्ति चाहते हैं, उसके लिए अच्छी योजना बना कर मेहनत करें, सफलता जरू मिलेगी आपको, स्वास्त की बात के तो आज आज आपको अपने स्वास्त के परती सचेत रहना चाहिए, जिन जातकों को हाई ये लोग ब्याट पेसर किसी कायत रहती है, व आज आपके प्रेम समंद में किसी प्रकार की चिंताहत्मन हो सकती है, आज के लिए केला खाएंगे, तो आपके लिए सुबरंग लाल रंग और आपके लिए आज का लखी नमर रहेगा पाँच, बात के लिए तुलारा सेगी, तुलारा सिम चंद्रमा आज दूसरे स्थान म प्रसुप आज आपका मन आत्मिश्वा से भरपूर रहेगा लेकिन मन में नहकरात्मक विचार भी आपके आ सकते हैं छुटी मोटी परिशानियां आएंगी लेकिन उन परिशानियों पर विजय पाने की कोशिस करें कुछ नए विचार आपके लिए फाइदे मन साबित आज ह हो सकते हैं आज अगर आप किसी की मदद करते हैं तो उसका फाइदा आपको भी कहिन कहीं मिलेगा बिना जांच परताल के किसी कानूनी दस्तावेच पर हस्ताक्षा बिलकुल भी ना करें इससे आप मुश्किलों में पढ़ सकते हैं व्यापार अधन की बाकित आज आपको व्यापार में लाप होगा व्यापार में जो भी आपके परति जुन्दी हैं आज उन पर आप विजय प्राप्त कर सकते हैं जो आतक नोकरी कर रहे हैं उनके लिए आज के इच्छा रहने वाला आपके सीनियर या बॉस आपके काम से प्रहावित हो सकते हैं लेकिन आपको सल स्वास्त की बात के तो आज आपको मौसमी व्याणियों को लेकर सतर्था रखनी चाहिए, आपके सार्रिक और मानसिक व्याणि की जर आज आपका दुख हो सकता है, व्यायाम करें, खुली हवा में टालें, आपके स्वास्त के लिए अच्छा रहेगा, बात के लिए प्रेम सम सकी, विश्चीक रासिम चंदर्मा आज तीस्ते स्थान में विराजित है, जिसके प्रसब आज आज आपको आपके छोटे भाई बहनों का सही हो, प्राप्त होगा, आज किसी जोरत्मन व्यक्ति की मदद जरूर करें, इससे आपको भी जीवन में फायदा होगा, आपके पि प्राप्त हो सकते हैं, आज किसी गलत फैमी के कारण आपके और आपके प्रियेजनों के बीच लराई छेगरे हो सकते हैं, तो यहाँ पर आपको साब्धाने बरतनी चाहिए, व्यापार धन की बात के आज आज आपको अपने केरियर में सफलता की प्राप्ती होगी, आज आ उनके दोस्तों हैं, लेकिन उनकी चबी बिगारने के भी कोशिस करते रहते हैं, विद्यार्थी की बात के विद्यार्थियों के लिए आज के मिलादा रहने वाला है, परही साब का मन भटकेगा, ऐसे इमें अपने लक्ष का ध्यान करेंगे, तो आपको फाइदा भी होगा स्वास्त की अगर बात करें, तो आज आपका स्वास्त अच्छा रहने वाला है, चुस्ती और फूर्ती का अन्वाब करेंगे, लेकिन मौसमी बिवानियों से आपको सचेद भी रहना चाहिए, प्रेम समन्त की बात के तो आज आप जीवन साथी के साथ समय बिताएं, इससे आपको और आपके जीवन साथी को दोनों को अच्छा महसूस होगा, आज की दिन अगर चांदी के बर्तल में खीर खाएंगे, तो आपके लिए सुबह हैगा, आपके लिए आज का सुबरन, औरेंज कलर, और आपके लिए आज का लखी निमर रहेगा, एक, बात करेंगे धन आपके बहुत सारे काम भी बन सकते हैं, अपने लगनव और आत्मिस्वास से आप अपने कारियों को बेहतर दंग से कर पाएंगे, जो आतक मीडिया से जुरे हुए हैं, उनके लिए आज के निच्छा रहने वाला हैं, व्यापार और धन की बात के तो आज आप अपने सास और पारक्रम के बल पर अपने कारी छेत्मिस्तिती को सुधार सकते हैं, आपका आर्थिक पक्ष मजबूत रहेगा, यस और किरती में विर्धी होगी, आपके व्यापार में तेजी देखने को मिलेगा, अपने काम पर फोकस रहें, इससे आपको फायदा होगा, नोकरी करने मेहनत करें, सफलता आपको मिलेगी, स्वास्ति की बात के जीन जातकों को जोरों का दर्द रहता है, उन्हें आज परिशानी हो सकती है, आज आपका बलड पेसर नॉर्मल रहेगा, वियायाम करें, योग करें, इससे आपको स्वास्ति में फायदा होगा, प्रेम समन्त की ब रहेगा, बाते हैं मकर रासी की, मकर रासीन चैनलमा आज पांच में इस्थान में विराजित है, जिसके प्रसुद आज आपको कई परकार के परिशानियों से मुक्ति मिल सकती है, कलात्मक कारियों में आपके रूची बढ़ेगी, आपके व्यक्तित में सकारात्मक हो सकते हैं, तो यहां पर आपको सबानी बरतनी चाहिए, आज आपने बच्चों के परहाई के लेकर थोड़ी चिंतित रह सकते हैं, इसके लिए आपको अपने बच्चों के परहाई में रूची समझनी होगी, बच्चों को उनके केरियर के परती भी प्रेइट करें, व्या को सट्टे भाई से लाब भी हो सकता है व्यापार थन के बाद बात करेंगे विद्यार्थी की विद्यार्थियों का मन चंचल लेगा अपने आपको सोसल मीडिया और मुगाइल फोन से थोड़ दूर रखें अब आपको अपने केरियर के प्रति सचेत हो जाना चाहिए स्वास describing to allerρεί को जानने के कशलिस करें अगर आप लंभे समय से प्यार के जहार के सोक ने तो यह समय आपकी लिए च्छा साबीत हो सकता है आज के लिए हडी सब्जियां खाएंगे तो आपके लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुबरंग नीडा रंग और आपके लिए आज का लखी नुमर रहेगा आठ बात कहीं कुम्रासी की कुम्रासीम चंद्रमा आज छठे स्थान में विराजीत हैं जिसके प्रसुब आज आपके कारियों के दिखता रहेगी कारी छेत में परिवर्दन का मन भी आपको हो सकता है आज आप अपनी वानी की मदुरता से बहुत सारे कारियों को लिप्टा पाएंगे अगर आप अपनी वानी पाई अंकुस नहीं लगाएंगे तो बहुत साही लोगों के आकरोस का सामना को करना पर सकता है सासन और सत्ता के लोगों से कुछ सही होग आपको बिन सकता है आपके परिवार की परतिष्ठा भी बढ़ेगी अगर कुछ नया कारी आरम करना चाहते हैं तो इसमें कुछ समस्यावत्पन हो सकती है मन में किसी प्रकार की चिंता है रह सकती है व्यापार धन की बात के तो आज कहीं आपके पैसे बकाया है तो वहां से पैसे वसूली की पूरी समावना बन रही है पिछले काज को आप चुका पाएंगे व्यापार में अगर कुछ लंबे समय से दिक्कतें चली आ रही है तो उसे खत्म करना अतियावस्या कब हो गया है इससे वरना बहुत ज़्यादा हनी का सामना को करना पर सकता है विध्यारति की बात करें विध्यारतियों का मन परहाई में लागेगा लेकिन सफलता प्राप्त करने के लिए आपको और भी ज़्यादा मेनद करने की आवश सकता है सवंध की बात के जिन जात्कों को जोरो का दर दिया गठिया से समझे समझे है उन्हें आज थोरी परचानी का सामना करना पड़ सकता है आज आपको तुनापूर्ण वातावर अर नमयरहने की सला नहीं दी जा रही है प्रेम समंध की बात के तो आज आपका पारिवारिक जीवन सुख में रहेगा, जीवन साथी को समय दें और उन्हें समझें, इससे आपके प्रेम समंध में नई उर्जा का संचार भी होगा, लेकिन प्रेम समंध हो मैं सोच समझ का आगे बरहें, किसी तीसरे व्यक्ति की वज है, जिसके फ्रसुब आज आप अपनी बातों को समाज में मजबूती के साथ रख पाएंगे, आपके बच्चों के साथ आपका समय अच्छा बीतेगा, कई माइनों में आज के दिया आपके लिए चुर्णतियों से बहरा रहे सकता है, आज अगर आपको जीवन में कोई जीटा के साथ समुन भी कर सकते हैं, तो यहां साब्दानी बतनी चाहिए आपको, आज अगर घर से बड़े कासिवाद लेगा किसी काम के लिए निकलेंगे, तो उसमें सफलता आपको मिलेगी, ओफिस या व्यापार में, आपके साहकर्मियों के साथ आपका दिन अच्छा रहने वाला है, व्यापार धन की बातकित, व्यापारियों की दिश्टी से आज किन आपके लिए अच्छा रहने वाला है, जो आतक व्यापार करते हैं, उन्हें व्यापार में लाव हो सकता है, सम्मान व्यापारियों के बीच आपकी प्रतिष्ठा बढ़ेगी, आवश सकत समन्द के यह को आपको सखलता की बाप्ती, स्वास्थ की बात कैसे, उन्हें कोई नया पार्टनर भी मिल सकता है आज की नितांबे के बर्तन में अगर पानी पी दें तो आपके लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुब रंग लाल रंग और आपके लिए आज का लकी निम्मर रहने वाल है एक तो में तो ये था आज के 12 राशी का राशी फल अब जान लेते हैं आज का सुब समय आज का सुब समय यानि की गुली काल रहने वाल है दिन के 12 बच कर 33 मेर से लेकर 2 बज़े तक इस समय में कोई भी नया कारी आडम करेंगे तो उसमें आपको सफलता प्राप्त होगी आज का असुप समय आने की राहु काल रहने वाला है दिन के तीन बच कर 27 मेर से लेकर चार बच कर 54 मेर तक इस समय में कोई भी नया कारी करने से बिल्कुल बचेंगे आपको और सफलता हाथ लग सकती है दिसासूर आज उत्तर दिसा में रहने वाला है नुकसान यहाँ भी हो सकता है सुब खाद्याज का गुर रहने वाला है गुर खाकर यातारम करेंगे और किसी नया कारी को करेंगे तो आपको इसमें सफलता प्राप्त होगी तो मैं तो ये था आज का संपूर ना सेफल कलके संपूर ना सेफल के लिए जूले दर्म सिक्षा के साथ हो देखते रही है दर्म सिक्षा जै मत अदी